आप सही रास्ती पर चलते हैं किसी का दिल नहीं दुखाते लेकिन फिर भी आपको सफलता क्यों नहीं मिलती आपको इस चीज का फल क्यों नहीं मिलता आपने कभी सोचा है अचानक आपके परिवार में अशान्ती क्यों हो जाती है जिस कारोबार से आपका घर चलता है वो आगे क्यों नहीं बढ़ती कैसे अचानक आप बिमार रहने लगते हैं इसका कारण है बुरी नजर वास्तु दोश शनी दोश और मन की अशांती मन की अशांती क्या है कई लोगों की वाइप बहुत जादा नेगेटिव होती है वो कुछ आपको ऐसा गलत बोल देते हैं जिसक वैंत्र से शुद्ध मनत्रों और पूजा पाट के साथ बनाया गया है इससे आपके जिंदगी की नेगेटिवीटी दूर होती है यह आपके जिंदगी से आने वाली हर रुकावट को दूर करेगा आपकी शारिकky मानसिक और सामाजिक बाधाओ को दूर करेगा जो भी व्य इन बुरे शक्तियों का प्रभाव कभी नहीं पड़ता अब मैं आपको यह बताते हूं कि इस जिंत्रे में किस चीज का क्या वहत्व है नौर उतनों से जड़ी हुई अंगूटी जिसे धारन करने से आपका मन शांत रहता है बुरे विचार नहीं आते और आपके आसपास हमेशा पॉजिटिव एनरजी बनी रहती है भर्स्म आप जब घर से निकले तो इस भर्स्म को अपने माथे पर जरूर लगाए आपका कोई भी कारे असफ़र नहीं होगा रुद्राक्ष इसे धारन करने से शिफ की किरपा आपको हमेशा महसूस होती है और आपका confidence लेवल बढ़ता है चांदी का लौकेट जिसे गले में धारन करने से बुरी शक्तियों के प्रभाब आप पर नहीं पड़ता सूरे की प्रतिमा लगाने का विशेश महत होता है इससे वाश्टु दोष दूर होता है अचाना खोने वाली दुरगटना से बचाता है आप इसे अपने घर के मुख्य दौर पर लगा सकते हैं त्री शक्तियंत्र इस यंत्र में बहुत शक्ति होती है इसे ओम शक्ति त्रिशूर भी कहा जाता है आप इसे घर के दरवाजे पर लगा सकते हैं जिससे आपकी घर में कोई नकारात्मक उर्जा प्रवेश ना कर सके ये बाधा मुक्तियंत्र किसी चमतकार से कम नहीं है आप अपने जीवन में इसका प्रयोक जरूर करें और अपने जीवन में अपने कारोबार में तरक्की की और बढ़े और सूरज की रोशनी की तरह हमेशा चमकते रहें